अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज की दिन की शुरुआत हम करते हैं टी से। तो फटाफट से रख दी है मैंने टी। उसके बाद क्या है, मैं बनाऊंगी मसाला पराठा। तो देखिए मैंने जो है लेयर्स में कट करके मसाला पराठा बनाया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है ये, आप लोग भी इस तरह से बना सकते हैं अपने घर में, घी लगा के थोड़ा सा मैगी मसाला ऐड करके। और उसके बाद हम इस तरह से इसको कट करेंगे और ऐसे बना लेंगे। बहुत ही ज़्यादा ये डिलीशियस होता है पराठा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने अपने घरों में और मुझे ज़रूर बताइएगा कैसा बना आपका। इस तरह से देखिए लेयर्स में मैं बनाऊंगी। तो चलिए पराठा भी हो गया है रेडी। अब आ, हम करते हैं लंच बॉक्स पैक। तो फटाफट से मैंने लंच बॉक्स पैक कर दिया। एक बनाया था मैंने जैम ब्रेड रोल। तो इस तरह से बच्चे बहुत ज़्यादा मज़े लेकर खा लेते हैं। कल मैं गई थी मार्केट तो मुझे एक बहुत अच्छी चीज़ें दिखी तो मैं लेकर आई ट्राई करने के लिए, क्योंकि मैं भी फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ ये। तो इस तरह से मैंने मिल्क में ऐड करके इसका डो रेडी कर लिया है बहुत अच्छा सा, और स्मॉल स्मॉल बॉल बनाएंगे। उसके बाद हम इसको घी में या ऑयल में फ्राई कर लेंगे। ऐसे ही सारी बॉल्स को करेंगे फ्राई लो फ्लेम पर और बहुत अच्छे तरीके से इनको फ्राई करनी है। एक साइड में हमें जो है फ्राई करते रहेंगे और दूसरी साइड हम रख लेंगे चाशनी, चीनी, इलायची पाउडर डाल के इसको बहुत अच्छे तरीके से पका लेंगे, चाशनी बन जाएगी। उसके बाद हम दोनों चीज़ों को ऐड कर देंगे। और देखिए अब कर लेंगे डिश आउट। फटाफट से गुलाब जामुन हो गए हैं रेडी। तो चलिए आज लंच में बनाते हैं हम आलू की कतलियाँ। तो फटाफट से मैंने ले लिए हैं आलू। अब मैं स्लाइस्ड में कट कर लूँगी इनको वॉश करके। उसके बाद मैंने ज़ीरा और लहसुन को लाइट ब्राउन फ्राई करना है और कुछ भी नहीं करना, बहुत ही चटपटे से जो आलू हैं वो रेडी हो जाएंगे और ग्रीन रेड चिलीज़ ऐड करेंगे और सॉल्ट ऐड करेंगे इसमें। उसके बाद फ्राई करके लो फ्लेम पर इसको पकाने के लिए रख देंगे। बहुत ही टेस्टी से जो आलू हैं, आलू की कतलियाँ जो हैं वो रेडी हो जाएंगी और हरे धनिए की पत्तियों की इसमें गार्निशिंग करूँगी मैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी आप पराठे, चपाती, पूरी किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं अपने घर में। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है आलू की सब्ज़ी ये। बहुत तरीके से बनती है आलू की सब्ज़ी, लेकिन एक तरीका ये भी है जो बहुत टेस्टी लगता है। तो प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घरों में। इंस्टा पेज पर भी मैं बहुत recipes अपलोड कर रही हूँ। Shifa three eight three nine मेरा इंस्टा पेज है, तो जाकर फॉलो कीजिएगा। अगर मेरा आ, मुझे थोड़ा बहुत भी आप सपोर्ट करते हैं तो प्लीज़ इंस्टा पेज को फॉलो कीजिएगा, Shifa three eight three nine, please please. And YouTube channel को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। उसके बाद मैंने बनाई थी उड़द की दाल, तो उसके लिए तड़का रेडी करेंगे हम। आज सिर्फ ज़ीरे का तड़का लगाएंगे, बहुत ही सिंपल अंदाज में, और हरे धनिए के पत्तियों से गार्निशिंग कर देंगे। देखिए, thank you so much and अल्लाह हाफिज़।